हेलो नमस्ते, you welcome on our channel Shubh temple. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Shubh Temple पर। मैं शुभम जोशी।
<laughs> I'm Temple.
आज हम लेकर आए हैं कि कैसे Nainital, यह Nainital का ब्लॉग रहेगा, Nainital ब्लॉग फर्स्ट वीडियो, कि आप कैसे ऋषिकेश से Nainital आ सकते हैं। हम Nainital में हैं, Nainital के पहाड़ों में, और हम यहाँ पर आए हैं ऋषिकेश से। कैसे आप अपनी यात्रा प्रारंभ कर सकते हैं ऋषिकेश से Nainital की तरफ, तो आइए जानते हैं। सब सर्वप्रथम सबसे पहले आप एक नैनी, जब भी आप ऋषिकेश से Nainital की तरफ आते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आपके पास दो या तीन तरीके से आप यहाँ पर पहुँच सकते हैं। फर्स्ट वे है कि आप या तो ट्रेन से आएँ, आप ऋषिकेश से ट्रेन से आ सकते हैं देहरादून या हरिद्वार, वहाँ से लेके आप आ सकते हैं हल्द्वानी, और हल्द्वानी से आप आ सकते हैं Nainital. हमने अपनी जर्नी ऐसे डिवाइड करी थी कि हम ऋषिकेश से गए देहरादून, देहरादून से हमने एक कुछ समय बिताया, देहरादून से हमने ली एक ट्रेन, ट्रेन से हमने वहाँ पे दो ट्रेन अवेलेबल है आपके पास, देहरादून या हरिद्वार से हल्द्वानी के लिए। एक ट्रेन है रात में, हमने रात में या we took the train in the night, हमने रात में जो ट्रेन ली बहुत ही अच्छी ट्रेन थी।
Hmm.
वहाँ से हम अब आपको एक बात बता दें कि काठ गोदाम तक की ट्रेन आप बुक करिए, हल्द्वानी के नहीं, काठ गोदाम भी हल्द्वानी में ही है, पर वो दोनों स्टेशन हल्द्वानी में है, तो आप काठ गोदाम तक बुक कर सकते हैं। आप अगर कहीं से भी आ रहे हैं तो आप काठ गोदाम तक आइए, काठ गोदाम के बाद या तो आप स्टे कर सकते हैं हल्द्वानी में, या आप हल्द्वानी से आप आ सकते हैं Nainital. और Nainital के बीच में हम एक पहाड़ है यहाँ पर, यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर रिजॉर्ट है, वहाँ पे रुके हुए हैं। अगर आप डिस्क्रिप्शन में आप बताएंगे तो हम आपको बता देंगे रिजॉर्ट कौन सा है। ऐसे ही बहुत सारे रिजॉर्ट हैं यहाँ पर, वहाँ पर आप रुक सकते हैं, आप हल्द्वानी में ठहर सकते हैं। हल्द्वानी से आपको एक कैब मिल जाएगी, आप वहाँ से कैब ले सकते हैं। <clears throat> शेयरिंग कैब भी हो सकती है, शेयरिंग कैब के अलावा बसेस भी मिल जाती है टाइम टू टाइम, या आप आपकी खुद की पर्सनल कैब भी ले सकते हैं। अब ये हम आपको बता दें कि कितना एक्सपेंसिव रहेगा, तो आप ट्रेन से कोई ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, बहुत अच्छी सुंदर ट्रेन है जो शताब्दी एक्सप्रेस रहती है, उसका कोई ज़्यादा शायद देहरादून से हल्द्वानी तक उसका किराया है पाँच सौ दस रुपये, ई सी सी का पाँच सौ दस रुपये वहाँ से। और हल्द्वानी से Nainital आपको कोई सी भी शेयरिंग कैब में, या अगर आप पर्सनल कैब करना चाहते हैं तो बारह सौ रुपये, और शेयरिंग कैब आप करेंगे तो शायद फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन आपको लग जाता है। Temple, you are like, how do you like the mountains of Nainital?
Hmm. Oh, that's really, it's really beautiful here. Um, it's really great because Shubh and I spent the six months in Rishikesh just very focused uh, every day and spending several hours on our work, um, giving guided meditations, working on programs. So we've been here almost a week now, and it's been a really great way to, to just recharge our batteries. It's um, much cooler here, so it's perfect timing for us to come into a, A much more cool place, quiet place, and just uh, get some inspiration.
Yes और आपको यहाँ पर क्या क्या करने को मिलेगा? आप अगर हल्द्वानी में रुके हैं तो आप हल्द्वानी से कैंची धाम, बाबा नीम करोली के आश्रम जा सकते हैं। वह एक 45 किलोमीटर्स पर है, क्योंकि माउंटेन रास्ता है तो आपको शायद एक या डेढ़ घंटा वहाँ पे लग जाएगा। अगर आप बीच में आते हैं Nainital के तो भी आपको एक घंटा लग जाएगा यहाँ से। यहाँ से जब हम रुके हैं, यहाँ से Nainital भी कोई ज़्यादा दूर नहीं है, चालीस या पैंतालीस मिनट का रास्ता है। इससे भी अगर आपको आगे जाना है तो वहाँ है कसार देवी, जहाँ से शायद तीन घंटे का, यहाँ से तीन घंटे का, लगभग तीन घंटे का रास्ता है कसार देवी का। बहुत ही सुंदर देवी जी का मंदिर है और वादियों पहाड़ों में एकदम माता जी का मंदिर है। सुना जाता है कि माता जी का मंदिर बहुत ही शक्तिशाली है। यहाँ पर जहाँ हम रुके हैं, इसका जोलीकोट नाम है इस एरिया का, आप सर्च कर सकते हैं जोलीकोट। और यहाँ पर भी बहुत सुंदर सुंदर जिम कार्बेट की जो वहाँ यहाँ से लगी हुई है। और उसके बाद यहाँ पे बहुत ही सुंदर पक्षी, वेरी ब्यूटीफुल बर्ड्स और बहुत ही सुंदर नेचर है। यहाँ पे आपको कोई ट्रैफिक की आवाज़ नहीं सुनाई देगी जंगल में और एक सुंदर जंगल प्राकृतिक जीवन यहाँ पर रहेगा। तो ये हमें हमारा पूरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो रहा। अब next video will come again very soon. आप ऋषिकेश से निकलकर Nainital कैसे पहुँच सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि आप Nainital में क्या-क्या कर सकते हैं। In between you what you can do in Nainital. आपके अगर कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं कि कितना रेंट है, कितना किराया है, कौन सी ट्रेन बुक करें, कौन सी नहीं करें, आप सबके लिए, और मैं इसका रिप्लाई कर दूंगा। धन्यवाद। Very thank you. Please share, like and subscribe.